दिल्ली में अधिकारियों के ट्रांस्वर पोस्टिंग के मुद्धे पर केंद्र के अध्यादेश को चुनोती देने वाली दिल्ली सरकार की याचिका पर आज सुप्रिम कोट में सुनवाई हुई शुरुआत में कोट याचिका पर सुनवाई करने की इच्छुक नहीं थी बेश ने कहा कि कोट किसी कानून पर रोक नहीं लगा सकती आप सरकार की और से कोट में पेश हुए सीनियर एड़ोकेट अभीशेक मनू सिंग्वी ने कहा कोट ने कई मामलों में कानून उपर रोक लगाई है इस मामले में केंद्र ने अध्यादेश लाकर सुप्रीम कोट के फैसले का ना सिर्फ उलंगन किया है बलकि चुनी हुई सरकार की भूमिका को कम कर दिया है इसके बाद कोट ने केंद्र को नोटिस जारी किया बेंच ने दिल्ली सरकार से अपनी याचिका में संशोधन करने और मामले में उपराजपाल को भी पार्टी बनाने का निर्देश दिया है C.J.I. D.Y. चंद्रचुन और जस्टिस पी.S. नरसिम्हा की बेंच मामले को सुन रही है अगली सुनवे 17 जुलाई को हुगी ऐसे ही बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ नहीं रहा है